Hello and welcome friends, मैं हूं आपके साथ Megha. You are watching next9news and a very warm welcome to our special programme Bollywood controversy. As you all know, Bollywood controversies में हम आपसे बात करते हैं उन विवादों के बारे में जो फिल्मी सितारों के साथ जुड़ते जा रहे हैं या जुड़ चुके हैं। लेकिन आज का ये प्रोग्राम खास जानते हैं आप क्यों है, क्योंकि आज इस खास प्रोग्राम में हम आपसे बात करने वाले हैं किसी सितारे की कंट्रोवर्सी के बारे में नहीं, बल्कि स्टार किड की कंट्रोवर्सी के बारे में। एक ऐसा चेहरा जो अब तक फिल्मी पर्दे के साथ जुड़ा भी नहीं है, लेकिन विवादों के साथ घिर गया है। वजह जानते हैं क्या? वजह है स्टार पेरेंट्स। अब अगर nysa devgan की मम्मी काजोल बॉलीवुड की सुपरहिट अदाकारा हैं, पापा ajay devgan बॉलीवुड के शानदार एक्टर हैं, तो न्यासा को स्टारडम विरासत के रूप में मिला है। कभी-कभी न्यासा को लेकर पॉजिटिव खबरें आती हैं, तो स्टारडम का और पब्लिसिटी का एक दूसरा साइड नेगेटिविटी भी है, क्रिटिसिज्म भी है। इन सब का सामना भी nysa devgan को करना पड़ता है और फिलहाल न्यासा को लेकर विवाद कुछ ज्यादा ही सुनने में आ रहे हैं। सत्ताईस अक्टूबर, 27 अक्टूबर को बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन ने अपने सपनों के महल जलसा में दिवाली बैश थ्रो किया। इस दिवाली बैश में nysa devgan पहुंची और न्यासा का खूबसूरत अवतार हर जगह छा गया। यहां पर nysa devgan जितनी खूबसूरती के साथ नजर आई, न्यासा का बदला हुआ अवतार जो नजर आया, हर कोई उसे देखकर हैरान हो गया। खूबसूरती को लेकर, मेकओवर को लेकर जहां एक तरफ न्यासा के चर्चे हुए, न्यासा की तारीफों के पुल बंधे, हर तरफ न्यासा को तारीफें ही तारीफें मिली, तो वहीं दूसरी तरफ क्रिटिसाइजर्स ने nysa devgan को सर्जरी के साथ जोड़कर क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया है। उसके बाद से लेकर अब तक सोशल मीडिया हैंडल उठाइए, न्यासा को लेकर मीम्स वायरल होने लग गए हैं। Twitter पर न्यासा का मेकओवर गॉसिप का हॉट टॉपिक बन गया है। अब समझ नहीं आ रहा एक खूबसूरत लगने के अलावा कौन सी खता हुई nysa devgan से। बता दें आपको, 16 साल की है न्यासा और 16 साल की उम्र में लोगों को उनकी ये अदाएं, लोगों को उनकी ये खूबसूरती डाइजेस्ट नहीं हो रही है। हम आपको दिखाने जा रहे हैं nysa devgan की कुछ तस्वीरें और इन तस्वीरों के साथ आपको न्यासा की सर्जरी को लेकर हो रहे दावों के बारे में बताएंगे। लोग किस तरह से न्यासा की खूबसूरत तस्वीरों को स्किन लाइटनिंग ट्रीटमेंट के साथ जोड़ रहे हैं। लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया है कि बढ़ती हुई उम्र में जो ट्रीटमेंट काजोल ने कराया वो छोटी सी उम्र में न्यासा ने करा लिया है और कितना न्यासा को ट्रोल किया जा रहा है और इस ट्रोलिंग को लेकर सोशल मीडिया का मिजाज कैसा है? Are people are happy with this trolling और there are some people who are opposing the criticism which Nysa Devgan is facing. इसी मुद्दे पर बात करेंगे with a very special report of us. Take a look.
Bollywood actor ajay devgan की बेटी nysa devgan फिलहाल ट्रोलर्स के निशाने पर कुछ ज्यादा ही हैं। जब से महानायक अमिताभ बच्चन के दिवाली बैश में न्यासा का खूबसूरत अवतार लोगों के सामने आया है, लोगों को न्यासा की खूबसूरती लगता है हजम नहीं हो रही। अब इन्हीं सबके बीच में हमारी इस रिपोर्ट में आप न्यासा की कुछ तस्वीरें देख रहे हैं। इन तस्वीरों में nysa devgan कमाल की लग रही हैं, काफी ज्यादा खूबसूरत लग रही हैं और लोगों को न्यासा की यही खूबसूरती डाइजेस्ट नहीं हो रही। बता दें आपको, न्यासा का चेहरा ना सिर्फ पहले से ज्यादा चमक रहा है, बल्कि न्यासा पहले से कई गुना ज्यादा अट्रैक्टिव लग रही हैं। जब न्यासा की ये तस्वीरें वायरल हुई तो लोगों ने न्यासा को ट्रोल करना शुरू कर दिया। इन तस्वीरों में लोग सिर्फ और सिर्फ न्यासा के कॉम्प्लेक्शन को देख रहे हैं और ये कयास लगा रहे हैं कि न्यासा ने स्किन लाइटनिंग का ट्रीटमेंट करवाया है। कुछ लोगों ने ये तक कहना शुरू कर दिया है कि न्यासा ने सर्जरी करा ली ही है। ट्रॉलर्स ये कह रहे हैं कि न्यासा अपनी मां काजोल की तरह दिखने के चक्कर में ट्रीटमेंट करा रही हैं, पढ़ाई के लिए गई हैं बाहर, लेकिन ट्रीटमेंट करा रही हैं ताकि खूबसूरत दिखें और फिल्मों में अपने शानदार एक्टिंग को दिखाकर जाह्नवी कपूर और सारा अली खान की तरह नाम हासिल कर सके। बता दें आपको, न्यासा का पूरा फोकस फिलहाल सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर है, लेकिन nysa devgan को लेकर लोग ये कह रहे हैं कि अब उन्हें पढ़ाई से ज्यादा खूबसूरत दिखने में दिलचस्पी आ गई है। बता दें आपको, लोग न्यासा को ये कह रहे हैं कि तुम, तुम्हारी माँ ने काफी कुछ कमा लिया है, इसीलिए वो इतना सजती हैं, लेकिन तुमने क्या किया है जो इतना ज्यादा सज रही हो, संवर रही हो। खैर आपको बता दें, nysa devgan की ये ट्रोलिंग हर बीतते दिन के साथ बढ़ती जा रही है। जब जब न्यासा को स्पॉट किया जा रहा है, चाहे मुंबई की सड़कों पर या किसी इवेंट में, लोग सिर्फ और सिर्फ nysa devgan का मजाक उड़ा रहे हैं, nysa devgan को बेइज्जत कर रहे हैं, न्यासा की तस्वीरों को लेकर मीम्स बना रहे हैं, which is not correct at all. Next9news इस तरह की खराब ट्रोलिंग को जरा भी प्रमोट नहीं करता।
तो देखा आपने किस तरह से न्यासा की खूबसूरती, न्यासा के बदले अवतार को लेकर मिला-जुला रिस्पॉन्स है।
पहले कैसी दिखती थी न्यासा और अभी कैसी दिखती है। There are some people who are simply okay with it. लोगों का कहना है न्यासा बेहद खूबसूरत लग रही हैं, अब न्यासा को फिल्मी पर्दे पर हम देखना चाहेंगे। वहीं कुछ लोग कह रहे हैं कि जो उम्र है उसके हिसाब से रहना सीखो, उम्र से बड़ा बनने की जरूरत नहीं है, सर्जरी की जरूरत नहीं है, माँ के पद चिन्हों पर कम चलो। What's your opinion for Nysa Devgan? What's your opinion on the makeover of Nysa Devgan? आपको अपने मन की बात नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बतानी है। Now moving on to another update. As you all know, star kids को काफी कुछ फेस करना पड़ता है, पेपराजी के साथ डील करना पड़ता है, तो इन सबके बीच में न्यासा का ट्रॉल होना हॉट टॉपिक है, करंट बज है। मगर हैरानी होगी आपको जानकर, ये पहली बार नहीं है जब nysa devgan को ट्रॉलिंग का सामना करना पड़ा हो। ये पहली बार नहीं है जब न्यासा को उनके लुक्स की वजह से 36 तरह की बातें सुननी पड़ी हों। इससे पहले भी न्यासा कई बार ट्रोल हो चुकी हैं। इससे पहले भी न्यासा को लेकर लोगों ने कई तरह की बातें कही हैं। एक रिपोर्ट हमने तैयार की है और इस रिपोर्ट में आपको बताने जा रहे हैं कि जब जब बेटी न्यासा को यहाँ लोग ट्रोल करते हैं, न्यासा की खूबसूरती को लेकर लोग सवाल उठाते हैं, न्यासा को लेकर लोग खराब खराब बातें कहते हैं, तो पापा ajay devgan को कैसा लगता है? एक इंटरव्यू में बेटी के ट्रोलिंग पर ajay devgan से सवाल किया गया और हमारी ये जो अगली रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट में हम आपको उसी सवाल का जवाब देने जा रहे हैं। बेटी न्यासा की ट्रोलिंग पर क्या कुछ कह चुके हैं ajay devgan, देखिए जरा।
तो देखा आपने किस तरह से ajay devgan लोगों को करते हैं सावधान। बता दें आपको, अजय अपनी बेटी न्यासा के काफी ज्यादा करीब हैं, बेटी न्यासा से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं और डेफिनेटली जब जब किसी की भी बेटी को इस तरह से अभद्र बातें कही जाएंगी, कोई भी पिता अपनी बेटी को लेकर इस तरह की खराब बातें सुनेगा तो गुस्सा तो आएगा ही। अजय का नाराज होना भी लाजमी है, बेटी न्यासा उनकी प्रिंसेस जो है। फिलहाल ट्रोलर्स को हम यही कहना चाहेंगे कि किसी की ब्यूटी को लेकर आपका ओपिनियन हो सकता है, आपका पर्सपेक्टिव हो सकता है जिसकी हम रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन बोलने की आज़ादी का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप ये भूल जाएं कि आपकी आज़ादी किसी को मानसिक तौर पर ठेस पहुंचा सकती है, किसी की भावनाओं को हर्ट कर सकती है। तो नेक्स्ट टाइम आप किसी के भी लुक्स जज करें तो बी अवेयर। दोस्तों, आज के लिए कंट्रोवर्सी में इतना ही। nysa devgan के लुक्स पर हो रहे विवादों के बारे में हमने आपको बताया। वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का। We will meet you guys soon with some more exciting updates of your favorite celebrity. But till then, stay tuned to us, stay updated.